Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर एट। कह रहा है कि Ramesh bought two boxes for rupees thirteen hundred. तो दो बॉक्सेस जो है थर्टीन हंड्रेड में खरीदा। अब कह रहा है कि ही सोल्ड, अब जो Ramesh ने क्या किया, सोल्ड कर एक को बेच दिया one box at a profit of twenty percent, एक को जो है ट्वेंटी परसेंट Profit पे बेच दिया, and the other box at a loss of twelve percent, और दूसरे बॉक्स को ट्वेल्व परसेंट के Loss पर बेच दिया। अब कह रहा है कि if the selling price of both boxes is the same, यदि दोनों बॉक्सेस का selling price same हो तो find the cost price of each box. तो ईच बॉक्स का cost price क्या होगा। तो पहला नंबर यहां पर क्या दिया हुआ है कि दो बॉक्सेस का टोटल कॉस्ट दे दिया है, cost price हमें अलग अलग बॉक्सेस का नहीं दिया हुआ है, तो हमें इससे मान करके अलग अलग सीपी मानना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जो आगे बोल रहा है वो करेंगे, जैसे जैसे बोल रहा है ना वैसे ही हम करेंगे और फाइनली हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखिए ज्यादा आपको कंफ्यूजन की जरूरत नहीं है, जो सीधे से यहाँ पर लग रहा है कि क्या क्या बोल रहा है वैसे वैसे करते रहिए तो आसानी से कर लेंगे। तो पहले आपको सीपी निकालना पड़ेगा क्योंकि cost price of each box पूछा भी है, तो हम सॉल्व करेंगे यहाँ पर, और पहले हम सपोज करेंगे कि ईच बॉक्स का क्या सीपी है। तो let let the CP of one box, एक बॉक्स का जो सीपी है मान लीजिए बी एक्स रुपीज, मान लीजिए एक्स रुपीज है, then then the CP of other box क्या हो जाएगा, will be thirteen hundred में से माइनस करना पड़ेगा x, thirteen hundred minus x rupees है कि नहीं, क्योंकि दोनों का सम कितना है थर्टीन हंड्रेड है, तो यदि एक का हमने एक्स रुपीज मान लिया तो दूसरे को उसमें से घटाना पड़ेगा, तो जितना आएगा उतना होगा दूसरे वाले का, है कि नहीं। तो इस तरह से हमने मान लिया सीपी, तो दोनों का सीपी हमें पता हो गया, ठीक है। तो यहां पर हम एक तरह से लिख सकते हैं कि सीपी एक का पता है एक्स और सीपी ऑफ सेकेंड क्या पता है थर्टीन हंड्रेड माइनस एक्स, मतलब ये रफ में ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। यहां पर ऐसे लिखेंगे। अब करना क्या है कि कह रहा है कि he sold one box at a profit of twenty percent, और उसने एक को बेच दिया ट्वेंटी परसेंट के Profit पर। तो एक को मतलब कि ये पहले वाले को, वन बॉक्स को हम जो है एक्स रुपीज वाले जो cost price है इसको बेच दिया ट्वेंटी परसेंट Profit पर। इसका मतलब कि आप जो है एसपी निकाल सकते हैं। सो, यहां पे निकालेंगे एसपी ऑफ वन बॉक्स, equal to क्या होता है, फॉर्मूला होता है CP, CP of the box और इन ब्रैकेट होता है क्या फॉर्मूला, हंड्रेड प्लस, यदि Profit परसेंट दिया हुआ है तो इसमें ऐड कर देते हैं, है ना, hundred plus Profit percent, Profit percent whole upon hundred, यही फॉर्मूला होता है ना एसपी निकालने के लिए। तो यहाँ पर हम सब सारे वैल्यूज पुट कर देंगे यहाँ पर, तो मिलेगा एक्स इन ब्रैकेट ये हो जाएगा हंड्रेड प्लस Profit परसेंट मतलब कितना हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी अपान हंड्रेड, कितना आ जाएगा ये, ये मिल जाएगा एक्स और ये हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी अपान ये हो जाएगा हंड्रेड। थोड़ा सा कैंसिल आउट कर लेते हैं कॉमन फैक्टर से, जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा और टू सिक्स या ट्वेल्व हो जाएगा एंड टू फाइव या टेन हो जाएगा, मतलब ये आ जाएगा six x upon five. This will be the SP of one box. अब कह रहा है कि एंड द अदर बॉक्स को जो है बेच रहा है ट्वेल्व परसेंट के Loss पर, तो आल्सो हम निकाल सकते हैं एसपी ऑफ अदर बॉक्स, इसके फॉर्मूले में भी लगेगा वैसे ही सीपी इंटू हंड्रेड माइनस करना पड़ेगा क्योंकि Loss हो रहा है यहाँ पे, Loss हो रहा है ट्वेल्व परसेंट का, minus Loss percent, Loss percent upon hundred, तो यहाँ पर होगा थर्टीन हंड्रेड माइनस एक्स, ये होगा थर्टीन हंड्रेड माइनस एक्स होगा सीपी इन ब्रैकेट हंड्रेड में से माइनस करेंगे ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व अपान हंड्रेड, तो ये मिल जाएगा आपका thirteen hundred minus x in bracket, यहाँ पे हो जाएगा एटी एट अपान हंड्रेड। फोर से कैंसिल आउट हो सकता है तो फोर टू जा टेन, फोर टू जा टेन, सॉरी फोर टू जा एट एंड फोर फाइव जा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा यहाँ पे, और ये फोर से कटेगा फोर टू जा एट एंड फोर टू जा eight, twenty two one twenty five, ठीक है। मतलब फाइनली यहाँ मिल जाएगा आपका, अ, twenty two upon twenty five in bracket thirteen hundred minus x, ठीक है। तो इतना आ गया एसपी ऑफ अदर, तो इतना रुपीज आया है फर्स्ट वाले का, वन बॉक्स का एसपी इतना और दूसरे वाले का एसपी इतना आया। अब बोला क्या है कि इफ, अब देखिए यहाँ तक तो हमने कर लिया, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक में इसके बीच में जो भी था हमने कर लिया, वही एसपी निकाल लिया। अब बोला कि इफ द selling price, यदि SP of both boxes is the same, तो दोनों का जो selling price है यदि सेम है मतलब इक्वल है, then find the cost price. तो दोनों को हम क्या करते हैं, इक्वल कर देंगे। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या कर सकते हैं, यहाँ लिख सकते हैं आप कि according to the given question, according to the given question, कह रहा है कि SP of one box is equal to SP of another. So it implies, पहले वाले का क्या है सिक्स एक्स अपान फाइव, ये जो है इक्वल है twenty two upon twenty five, twenty two upon twenty five in bracket thirteen hundred minus x इतना, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालेंगे, तो यहाँ पर क्या करना होगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर सब मल्टीप्लाई में है, ठीक है। जब मल्टीप्लाइड में रहेगा तो आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कुछ सामने सामने से कटा सकते हैं, तो सिंपल हो जाएगा थोड़ा सा। देखिए फाइव वन जा फाइव और यहाँ से कटा दीजिए फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और ट्वेंटी टू से सिक्स में कटा सकते हैं आप, तो टू से कटाइए टू वन जा टू, टू वन जा टू और यहाँ पर टू थ्री जा सिक्स। ये तभी करना है जब सब कुछ मल्टीप्लाइड में हो। यहाँ मल्टीप्लाई है, यहाँ मल्टीप्लाई था, यहाँ मल्टीप्लाई है, सब जगह मल्टीप्लाइड है। लेकिन अब इसमें से कुछ मत कटा दीजिएगा इसके इधर इधर, ठीक है, इतना हो गया। अब इसको लिख देंगे हम थ्री एक्स, यहाँ बचा इक्वल टू, यहाँ बचा इलेवन अपन फाइव और ये तो रहेगा ही थर्टीन हंड्रेड माइनस एक्स। अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो हम इसको लिख सकते थे इस तरीके से, इसे मैंने यहाँ पर अभी नहीं लिखा तो मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ। इसको मैं लिख सकता हूँ इलेवन होल, लिख सकता हूँ thirteen hundred minus x whole upon five, है कि नहीं। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ। अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो अपान वन इसको इधर करेंगे और फाइव से इधर करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, it implies यहाँ मिल जाएगा फाइव इंटू थ्री मतलब फिफ्टीन एक्स इक्वल टू, यहाँ पे इलेवन से मल्टीप्लाई करते हैं तो इलेवन थर्टीन में करेंगे तो मिलेगा आपको थ्री और थ्री वन फोर और वन, वन फोर्टी थ्री और डबल जीरो रहेगा माइनस इलेवन एक्स। ओके, अब यहाँ पर इलेवन एक्स को लेफ्ट में लाएंगे तो फिफ्टीन एक्स में इलेवन एक्स क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो मिल जाएगा आपको twenty six x equal to मिल जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी थ्री इतना। अब यहाँ से आप जो है एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे और वो मिलेगा one forty three double zero whole upon twenty six. यहाँ पर जो है थर्टीन से कैंसिल आउट हो जाएगा, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन वन जा थर्टीन, एक बचा थर्टीन हो गया, थर्टीन वन जा थर्टीन और जब डबल जीरो। अब यहाँ पर टू से कैंसिल आउट कर सकते हैं तो टू वन जा टू और यहाँ कटाएंगे तो टू फाइव जा टेन और टू फाइव जा टेन फिफ्टी, मीन्स एक्स की वैल्यू आ जाएगी फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। जो एक्स है वो क्या माना था हमने, एक्स माना था सीपी ऑफ वन बॉक्स, तो सीपी आ गया एक बॉक्स का फाइव हंड्रेड फिफ्टी। तो हमें आंसर यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे आंसर जो है मैं लिख रहा हूँ, तो हेंस सो क्या हो गया, CP of one box one box equal to हो गया five hundred fifty rupees. Then CP of another box, CP of the other box, other box का सीपी कितना होगा, थर्टीन हंड्रेड में से माइनस करना पड़ेगा एक्स, मतलब कि थर्टीन हंड्रेड में से माइनस करना पड़ेगा फाइव हंड्रेड फिफ्टी। तो माइनस करेंगे तो मिलेगा देखिए जीरो, जीरो में से जीरो जाएगा जीरो, इस जीरो में से जाएगा फाइव, तो मतलब टेन में से फाइव आ जाएगा, यहाँ पर जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फाइव जाएगा सेवन, सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। तो this is the second answer, this is the first answer. तो this is to your answers. तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स जरूर लिखेगा और कमेंट में जरूर कमेंट करिए कुछ ना कुछ। Thank you so much for watching, bye.